नमस्कार। पर्यावरण का हमारे जीवन में बहुत बड़ा महत्व है। पर्यावरण के द्वारा ही पृथ्वी पर जीवन संभव है। एक अच्छा और स्वच्छ पर्यावरण हमें बेहतर जीवन जीने में मदद करता है। तो आज क्यों आवश्यकता महसूस हो रही है कि हम पर्यावरण के प्रति लोगों को जागरूक करें, जिससे कि उनको पर्यावरण के महत्व के बारे में समझ आ सके। इसी विषय पर जानकारी देने के लिए हमारे साथ हैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय पर्यावरण धारणी विकास संस्थान के पर्यावरण वैज्ञानिक डॉक्टर जयप्रकाश वर्मा। वर्मा जी, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
हाँ, नमस्ते।
पर्यावरण क्या है और आज क्यों इसकी आवश्यकता महसूस हो रही है कि हम अपने पर्यावरण को बचाएं और लोगों को जागरूक करें?
हम्म। पर्यावरण एक तरह का है कि जो हमारे मानव जीवन पर जो हमारे आसपास की जैविक और अजैविक घटक होते हैं वो किस तरह प्रभावित करते हैं। एक पारिस्थितिक तंत्र जिसको कहा जाता है कि हमारे जितने वनस्पतियां हैं, जीव जंतु हैं और जो हमारे सूर्य का प्रकाश है, मिट्टी है, हवा है, पानी है, कैसे ये हम लोगों को प्रभावित करते हैं, तो इसी को पर्यावरण कहा जाता है, जो एक पारिस्थितिक तंत्र है। इसमें अगर कोई भी तरह का दिक्कत और परेशानी होता है, एक भी चीज़ अगर डिस्टर्ब होता है तो मानव जीवन पर उसका जो है बुरा प्रभाव पड़ता है। तो इसको पर्यावरण कहते हैं। जैसे इस समय हमारे आसपास की सारी चीज़ें जैसे कि पेड़ कम होते जा रहे हैं, तो इसका महत्व है कि पेड़ हम काटते जाते काटते जा रहे हैं और अर्बनाइजेशन बढ़ता जा रहा है। तो इसका सीधा प्रभाव है कि हम हमारे आसपास धीरे धीरे जो है नदी तालाब सूखते जा रहे हैं, वर्षा ऋतु में परिवर्तन हो रहा है और जिससे पर्यावरण प्रदूषण होता जा रहा है। तो इसलिए हमको ज़रूरत है कि हमको ज़्यादा से ज़्यादा पर्यावरण को संरक्षित करना है तो अधिक से अधिक पेड़ पौधों और ग्रीनरी को बनाए रखें। और दूसरा चीज़ है हम पानी का जो है इतना ज़्यादा दोहन कर रहे हैं, अनावश्यक इतना ज़्यादा यूज कर रहे हैं कि धीरे धीरे हमारे ग्राउंड वाटर लेवल कम होता जा रहा है, नदियाँ तालाब।
हम्म, हम्म। हाँ, लेकिन वर्मा जी, Paryavaran Jagarukata का उद्देश्य क्या होना चाहिए? किस तरह से हम लोगों को जागरूक करें कि वो जैसे झरने हैं, तालाब हैं, वृक्ष हैं, उसकी रक्षा करें और अधिक से अधिक वृक्ष भी लगावें?
हाँ, लोगों को आ, हमको बताना है, जागरूक करने का माध्यम कि हम स्कूल, कॉलेज और इस तरह के प्रोग्राम करें कि लोगों को कि इसका महत्व बताएं, पेड़ क्यों ज़रूरी है लोगों को, कि पेड़ से हमको क्या चीज़ प्राप्त होता है, पेड़ हमारे लिए बारिश, पानी, वर्षा किस लिए महत्वपूर्ण है और कैसे पेड़ हमको क्या दवा देते हैं, उनको खाना मिलता है और हमको जो हमारे जो वातावरण को शुद्ध करते हैं, जैसे गैस है तो ऑक्सीजन हमको पौधों से मिलता है, इसलिए लोगों को हम बताएं कि पेड़ का क्या महत्व है, इसलिए पेड़ लगाएं। क्यों नदियां तालाब सूख रहे हैं, तो हमको पानी को बचाने की ज़रूरत है। इतना कम से कम यूज करें कि हमको अपने लिए यूज करें और आने वाली पीढ़ी के लिए। जैसे अभी चल रहा है सतत विकास कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट, तो इतना चीज़ हम अपने लिए यूज करें, प्राकृतिक संसाधनों का दोहन इस लेवल पे करें कम से कम कि अपने लिए कर सकें और अपने आने वाली पीढ़ी के लिए बचा सकें।
मतलब एक टिकाऊ विकास रहे जिसमें कि हमारा पर्यावरण भी सुरक्षित रहे, जल, जमीन और नदियां, झरने भी एक तरह से सुरक्षित रहे।
हम्म। हम्म। एक उसको संरक्षित रहे, उसमें पानी रहे, क्योंकि जलीय जंतु भी हैं जिसका हमारे जीवन पे बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। और जितने जीव जंतु हैं जिसको बायोडाइवर्सिटी कहा जाता है, उसका हर एक चीज़ का इम्पार्टेंस है हमारे अपघटक में, जिसको इन्वायरमेंट में। अगर फूड चेन, फूड वेब, अगर कोई भी जीव जंतु अगर ख़त्म होते हैं इस पृथ्वी से, तो उसका डायरेक्ट इनडायरेक्ट हमारे मानव जीवन पर प्रभाव पड़ता है। और वह एक तरह का इंडिकेटर है हमारे लिए। जैसे गंगा में कहा जाता है, गंगा का पानी पहले बहुत शुद्ध होता था और उसमें जो है जलीय जंतु इस समय धीरे धीरे कम होते जा रही है। डॉल्फिन, जो गंगेज डॉल्फिन की संख्या अभी धीरे धीरे कम होती जा रही है, वो एक तरह की इंडिकेटर था फ्रेश वाटर का कि वाटर स्वच्छ स्वच्छ होता था। बट अभी इतने ज़्यादा इंडस्ट्री और उसका जो है इन्फ्लुएंट जो है पानी गंगा में जा रहा है, जिसके कारण इतना दूषित हो चुका है कि अब वो धीरे धीरे मछली जो है डॉल्फिन नहीं पाया जा रहा है। एक तरह की इंडिकेटर है, वो भी धीरे धीरे समाप्त हो रही हैं।
और जो सामान्य मछलियाँ वो भी समाप्त हो रही हैं।
और जो मानव मछलियाँ खा रहे हैं अभी एक तरह के, एक तो प्लास्टिक का उसमें पॉल्यूशन हो गया है, उसका जो है मानव जीवन पर डायरेक्ट मछलियाँ खाने से भी नैनो प्लास्टिक भी मानव शरीर में जा रहे हैं। अभी एक रिसर्च हुआ कि मानव के खून में अभी प्लास्टिक के नैनो पार्टिकल्स पाए गए हैं, जो कि उसका बहुत बुरा प्रभाव है कि हमारी किडनी फेल हो सकती है, हमारे ब्रेन डैमेज हो सकते हैं। इसलिए मानव को हमेशा इस चीज़ को संरक्षित करना है कि हमको कम से कम प्लास्टिक यूज करना है और जो पानी को बचाना है उसको संरक्षित करना है। अदरवाइज हमारा जो पर्यावरण है, जल, जीव, जंतु, मिट्टी, सारा के स्वास्थ्य खराब हो रहा है और उसका बुरा प्रभाव हमारे मानव जीवन पे पड़ रहा है।
वर्मा जी, आप तो मान लीजिए पर्यावरण के क्षेत्र में काम कर रहे हैं, जैसे क्या माध्यम होना चाहिए जैसे नुक्कड़ नाटक के माध्यम से हम लोगों को जागरूक करें, पर्यावरण को के महत्व को समझावें, और मतलब क्या माध्यम हो जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जागरूक पर्यावरण के प्रति हो?
पर्यावरण के प्रति जागरूकता के लिए सबसे अच्छा एक कार्यक्रम है कि स्कूल में जो छोटे-छोटे बच्चे हैं, अगर उनको हम अवेयर करें और वो घर जाके अपने माता-पिता को समझाएँ, तो एक सबसे बड़ा अच्छा माध्यम है कि स्कूल में हम जो है बच्चों को अवेयर करें, वो माता-पिता को बताएँ कि किस तरह हमको पानी बचाना है, बिजली बचाना है, पेड़ लगाना है। एक तो ये माध्यम है और जितने हमारे सरकारी संस्थान हैं, गाँव में जितने जो है पंचायतें हैं, इस लेवल पे और ज़िले में हर लेवल पे, नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे, लोकल लेवल पे हमको जितने भी सामाजिक संस्थान हैं, एनजीओ हैं, गवर्नमेंट का है, सब एक तरह का अगर एक तरह का प्रॉमिस करें या शपथ लें कि हमको पर्यावरण को बचाना है, हमको पेड़ पौधे लगाना है, अपने आप साफ़ सुथरा रखना है, पानी को कम से कम यूज करना है। हम ऑफिस से जब निकल रहे हैं तो कम से कम हमको लाइट ऑफ कर देना है, कंप्यूटर ऑफ कर देना है, घर में बिजली कम से कम खपत करना जितनी ज़रूरत है। तो इस तरह से हम बचा सकते हैं।
और जीवाश्म ईंधन का भी प्रयोग जहाँ तक हो आदमी कम से कम करे।
और पर कम से कम हमको जो है साइकिल जो है लोग को ऑफिस जाना जाना है, अगर बहुत कम दूरी है तो अपने जो है साइकिल से जाएँ, अदरवाइज पब्लिक ट्रांसपोर्ट का प्रयोग करें। अदरवाइज ज़्यादा से ज़्यादा इस समय व्हीकल पॉल्यूशन से कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, जो कि गाड़ियों से इतना प्रदूषण हो रहा है कि जिससे हमारा जो है ओजोन लेयर कम हो रहा है, जिसके कारण टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और उसका जो है मानव जीवन पे बहुत प्रभाव पड़ा। हमारे बहुत तरह की सांस की बीमारी हो रही है।
डॉक्टर साहब वर्मा जी, जैसे आपने भी तापमान की बात की कि तापक्रम में बदलाव हो रहा है, तापक्रम बढ़ रहा है और गर्मी का जो एक तरह से पीरियड है वो भी लंबा होता जा रहा है, तो इसका प्रभाव जो है किस तरह से देखने को मिल रहा है?
हम्म, हम्म, हम्म। इसका प्रभाव यह है, इसका है कि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग, ये हमारे जितने से ज़्यादा से ज़्यादा गैसों का पॉल्यूशन हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसें बढ़ रही हैं और वो एक तरह के हमारे इन्वायरमेंट में, पर्यावरण में, वायुमंडल में एक तरह का वो जो है एक तरह के कवरिंग बना ले रहे हैं। तो जो सूर्य से रोशनी आ रही है और जब वो जो है दोबारा नहीं जा पा रही, जिसके कारण टेम्परेचर हमारे पृथ्वी के बढ़ जा रहा है और उसके कारण इस समय जैसे टेम्परेचर बहुत नहीं बढ़ रहा है, बट हमको अगर घर से बाहर निकल रहे हैं तो हमको एक हीट शॉक एक लग रहा है लोगों को, कितना ज़्यादा धूप लग रहा है सिर पे, और एकाएक अगर वो आदमी जो है घर पे आ, आ, कोई आ रहा है, अगर आप ठंडा पानी पी लेते हैं कुछ, तो तुरंत जो है लोगों को नर्व्स जो है ब्रेन डैमेज हो जा रहा है, नर्वस सिस्टम, तो उनको बहुत हीट शॉक लग रहा है। इसके कारण डायरेक्ट प्रभाव है और लोगों को स्किन पे बहुत ज़्यादा स्किन कैंसर्स बढ़ रहे हैं, स्किन में रेसेस आ रहे हैं और जो हमारे जलीय जंतु हैं उन पर बहुत प्रभाव पड़ रहा है, जो हमारी क्रॉप है।
हम्म। और अभी हाल में एक मानव त्रासदी भी देखने को आया जिसे हम लोग कोरोना कहते हैं। कोरोना को लेकर के भी ये कहा जाता है कि जलवायु परिवर्तन की वजह से इस तरह के वायरस भी विकसित हो रहे हैं।
जी। हम्म ये कहा जा रहा है कि ग्लोबल वार्मिंग फ्यूचर में और बढ़ेगा और जिसके कारण टेम्परेचर बढ़ेगा तो अंटार्कटिका और जो जो बर्फ़ हमारे जो है हिमालय पे हैं बड़े बड़े बर्फ़, अगर वो धीरे धीरे पिघलेंगे तो सी लेवल राइज होगा हमारा समुद्र का, और जो समुद्र के किनारे जितने रहने वाले सिटी हैं वो सब डूब जाएंगे वो। और दूसरा ग्लेशियर के नीचे ऐसे ऐसे विषाणु जीवाणु डिपॉजिट हैं, कहा जाता है कि अगर पिघल गया तो कोरोना जैसे बहुत महामारी आ सकता है कि कोई मानव बचेगा नहीं। ये एक फ्यूचर प्रोजेक्शन है जो कि रिसर्च में सामने आया है कि बर्फ़ के नीचे बहुत सारे वायरस कई लाखों वर्षों से जमा हैं और जो अगर वो बाहर आ गए क्लाइमेट चेंज के नाते, वो अगर ऐसे बर्फ़ पिघलता रहा, हम लोग अवेयर नहीं हुए तो आ गए, तो हमारे लगता है कोरोना जैसे बहुत महामारी जो है पृथ्वी पे आ सकती है।
हम्म।
तो इसको हमको जो है इस बारे में, क्लाइमेट चेंज के बारे में हमको अवेयर करना है, अवेयर होना है चीज़ें।
और वर्मा जी, जैसे नदी है, झरने हैं, तालाब हैं, पहाड़ हैं, एक तरह से कहा जाए कि जो हमारा समुद्र है उसका भी पानी एक तरह से जो नॉर्मल टेम्परेचर रहता है उससे ज़्यादा हो जा रहा है, तो इसका किस तरह से महत्वपूर्ण रोल होता है हमारे पर्यावरण को संरक्षण में?
हम्म। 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 जितने नदी तालाब झरने हैं ये कहीं न कहीं डायरेक्ट हमारे जो है मानव जीवन से प्रभावित हैं। तालाब है, तालाब में हमारे जितने जीव जंतु पशु पक्षी हैं वो जो है उनसे जो है पानी जो है पीते हैं, लेते हैं, जलीय जीव तो उसमें रहते हैं। तो अभी जो पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है, प्रदूषण के कारण सारा पानी जल का स्तर धीरे धीरे कम हो रहा है, सूख रहे हैं, तो जीव की संख्या, जो जलीय जीवों की संख्या कम हो रही है और जो आसपास उसको नदियों में पानी धीरे धीरे कम हो रहा है, जैसे हम डैम बनाते जा रहे हैं। तो टेम्परेचर की आप बात की, टेम्परेचर अगर धीरे धीरे बढ़ रहा है, पानी का टेम्परेचर भी बढ़ रहा है, तो पानी में जो रहने वाले जीव जंतु हैं धीरे धीरे उनकी जो है आ, कमी होती जा रही है और उसमें एक तरह के नए नए बैक्टीरिया भी पैदा हो रहे हैं। जैसे गंगा की बात करते हैं, पहले गंगा का पानी बहुत शुद्ध था, उसमें बैक्टीरियोफाज होता था, लोग पानी को पीते थे और एक मेडिसिन की तरह यूज करते थे। आज जो है गंगा का पॉल्यूशन इतना पानी उसमें कंटामिनेशन हो चुका है नदियों का पानी में, जैसे कि इंडस्ट्री का इन्फ्लुएंस है, हैवी मेटल और ये सब चीज़ें से, कि उसमें इतना बैक्टीरिया जो रोगाणु है, जीवाणु हैं, हॉस्पिटल वेस्ट के नाते बहुत खतरनाक बैक्टीरिया, जैसे कहते हैं सूडोमोनास एरुजिनोसा, जो मानव जीवन पे बहुत प्रभाव पड़ रहा है और बहुत लोगों को डायरिया फैल रहा है और इस समय जो है टाइफाइड्स है, ऐसी बीमारी जो है पनप रही हैं। क्योंकि हम वाटर को प्यूरीफाई करते हैं गवर्नमेंट्स, और उसमें जो है प्यूरीफाई करने के बाद भी लोगों को धीरे धीरे रखने के बाद भी कंटामिनेशन हो जा रहा है, जिसके कारण जो है हमको इसको पर्यावरण को संरक्षित करना है, हमारे तालाब झरने पानी के।
तो संरक्षित करने के लिए हमें किस तरह का कदम उठाना चाहिए कि हम हमारा जो पर्यावरण है जल है, झरने हैं, तालाब हैं, पहाड़ हैं, वो किस तरह से संरक्षित हम लोग करें उसको?
हम्म। संरक्षित हम्म, जैसे पहाड़ की बात करें, पहाड़ पे अभी हमारे जो है बहुत तेज़ी से विकास हो रहा है, अर्बनाइजेशन हो रहा है, बहुत ज़्यादा माइनिंग हो रही है। तो माइनिंग तो एक ज़रूरी है डेवलपमेंट के लिए हमारे देश के लिए कहीं, बट हम लोग माइनिंग करते हैं तो उसको दोबारा माइनिंग से उसको जो है संरक्षित नहीं करते। तो लोग माइनिंग करते जा रहे हैं तो पहाड़ों पे अभी माइनिंग करने से क्या हो कि उसमें जो है पर्यावरण और उसमें प्लांटेशन की कमी हो जा रही है। तो हमको पहाड़ों को बचाना है, संरक्षित करना है, माइनिंग इस ढंग से करें कि उसको रिक्लेम करें और नदियों पानी को इस तरह से संरक्षित करें कि उसमें फ्लो बनाए रखें, उसमें प्रदूषण ना होना पाए, जिससे कि हम उसमें जलीय जंतु हमारे जो है संरक्षित रहें। हमको लोगों को अवेयर करना है कि क्यों इम्पार्टेंस है, क्यों नदी तालाब हमारे लिए इम्पार्टेंट है, क्योंकि ग्राउंड वाटर रिचार्जिंग एक बहुत बड़ा सोर्स है, क्योंकि पानी का जलस्तर कम होता जा रहा है अभी, जैसे कि पानी धीरे धीरे और फ्यूचर में ऐसा कहा जाता है कि अगर इसी तरह परिवर्तन होता रहा और हम पानी को बहाते रहे, क्योंकि अभी कंक्रीट करते जा रहे हैं हम, सारे छत घर ऐसे बनाए जा रहे हैं कि पक्का हाउसेस, और कोई भी अब जगह नहीं है कि जहाँ तालाब झरने हर गांव में रहते थे कि पानी उससे जो है ग्राउंड वाटर रिचार्जिंग होता था।
हम्म हम्म। मतलब अगर लोग मकान बनवाएं तो उसमें ये होना चाहिए कि वाटर हार्वेस्टिंग रहे, जिससे कि पानी नीचे वो परकोलेट होकर के जाए।
वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम हाँ संरक्षित हो, अदरवाइज फिर जो है।
और वर्मा जी, किस तरह की चुनौतियां हैं पर्यावरण को लेकर के, इसलिए कि एक तरफ तो विकास भी है और दूसरी तरफ है कि हम पर्यावरण को संरक्षित रखें, तो किस तरह की चुनौतियां हैं?
हम्म। चुनौतियाँ हमारे सामने बहुत बड़ी है, क्योंकि हमारा जनसंख्या वृद्धि एक बड़ी चुनौती है कि ये प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। हर साल जो है जनसंख्या इतनी ज़्यादा होती जा रही है कि हमको प्राकृतिक संसाधन हम दोहन करते जा रहे हैं। तो चुनौती एक बहुत कि अगर हम पर्यावरण बचाना है तो हमको थोड़ा जनसंख्या पे कंट्रोल पे कम करना है और लोगों को कि हम कम से कम चीज़ों को यूज किए सीमित ढंग से कि हम एक जो है सतत विकास के लिए पर्यावरण जो अपनी पीढ़ी है उनको जो है बचाए रखें।
मतलब जो प्राकृतिक संसाधन है उनका एक तरह से हम लोग बुद्धिमत्तापूर्ण उपयोग करें, मतलब एक विवेकपूर्ण उपयोग करें,
हाँ। हम्म। उपयोग करें जिससे अपने पीढ़ी के लिए भी बचा के रखें। अदरवाइज फिर ऐसा समय आएगा कि हम जो है आ, आ, मानव जीवन जो है, हाँ, मानव जीवन भी खतरे में हो सकता है।
मतलब पर्यावरण को बचा नहीं पा पाएंगे।
इस तरह कहा जाता है कि जैसे लोग जो है धीरे धीरे जो है वनस्पतियाँ नष्ट हो जाएंगी तो मानव जीवन में भी खतरा होगा, मानव भी खत्म हो सकता है पृथ्वी पे इस तरह।
और आज ज़रूरत है कि हम आप मिल करके पर्यावरण को बचाएं। तो दोस्तों, पर्यावरण हमारा घर है और हमारी और आपकी जिम्मेदारी है कि पर्यावरण को संरक्षित करें, तभी हम आने वाली पीढ़ी को एक स्वच्छ और साफ सुथरा वातावरण दे सकते हैं। जानकारी देने और बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब।